नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं itihas lekhan और मैं हूं आपके साथ आपका दोस्त saurabh Shukla. itihas lekhan के इस सेगमेंट में आज हम पढ़ने वाले हैं annales school of historiography के बारे में। दोस्तों, annales school की शुरुआत Marc bloc और Lucien Febvre, इन दो लेखकों ने, इन दो राइटर्स ने की थी। आखिरकार इन्होंने ऐसा क्या लिख दिया कि इनके, इन्होंने एक तरह से एक स्कूल ही स्टार्ट कर दिया। annales school की क्या विशेषता है और इसने ऐसा क्या नया लाया इतिहास लेखन में, इन सभी चीज़ों के बारे में आज हम अपने इस लेक्चर में जानने वाले हैं। देखिए, annales school को जैसे इसका इंट्रोडक्शन पहले पैराग्राफ में दिया हुआ है कि annales school को बीसवीं शताब्दी में इतिहास लेखन के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण घटना माना जाता है और इसकी जो शुरुआत है, इसकी शुरुआत की थी किसने? Marc bloc ने और Lucien Febvre ने। इन दो व्यक्तियों ने इसकी शुरुआत की थी। वास्तव में उन्होंने एक पत्रिका निकाली थी अपने टाइम में जिसका नाम था अनाल दिस्तुआर इकोनॉमिक सोशल और इंग्लिश में इसका नाम है annals of economic and social, और इसी पत्रिका के नाम पर इस स्कूल का नाम annales school पड़ा। तो इस स्कूल के प्रमुख इतिहासकारों में Marc bloc और Lucien Febvre का नाम आप जानते ही हैं। इसके अलावा Fernand Braudel, George Duby, Emmanuel Le Roy Ladurie, Robert Mandrou और जॉक लॉगॉफ आदि इस स्कूल के प्रमुख इतिहासकार रहे हैं। अब हम देखते हैं कि इसके पहले जब annales school की स्थापना हुई उन्नीस सौ उनतीस में, जब इन्होंने अपनी पत्रिका निकाली Marc bloc और Lucien Febvre ने, उसके पहले किस प्रकार से इतिहास लेखन किया जा रहा था और इन्होंने क्या चेंजेस लाए। तो पहले इसकी पृष्ठभूमि देख लेते हैं कि इसके पहले किस प्रकार का इतिहास लिखा जा रहा था। तो देखिए, इसे मैंने पॉइंट्स में बांट दिया है कि उन्नीसवीं शताब्दी में अनेक नए विषयों का जन्म। देखिए, उस समय अलग-अलग नए-नए विषय आ रहे थे, जैसे मानव विज्ञान है, मानव भूगोल है, मनोविज्ञान, साइकोलॉजी है, ये सभी विषय अस्तित्व में आ रहे थे और ये अपने-अपने तरीके से मानव जीवन को, मानव इतिहास को समझने का प्रयास कर रहे थे। लेकिन इतिहास इन विषयों के साथ संबंध बनाने के लिए कोई भी प्रयास नहीं किया जा रहा था। इतिहासकार अपने इतिहास लेखन में इन सब्जेक्ट्स को यूज़ नहीं करना चाह रहे थे और ऐसे में वो केवल एक तरफा दृष्टिकोण को ही इतिहासकार अपनाए हुए थे, वो तो राजनीतिक घटनाओं का, यानी राजनीतिक घटनाओं पर ही इतिहासकारों का मुख्य रूप से बल था और इन विषयों को ये इतिहास में सम्मिलित करने के लिए किसी भी प्रकार से तैयार नहीं थे। अंतर अनुशासनात्मक अध्ययन पर बल नहीं दिया जा रहा था। दूसरी बात है, इतिहास मुख्य रूप से राजनीतिक घटनाओं का ही इतिहास था। जैसा कि मैंने पहले अभी भी बताया भी कि इस समय इतिहास का सरोकार मुख्य रूप से किसी खास घटना, विशेषकर राजनीतिक घटना से था। इस समय तक इतिहास लेखन कैसे किया जा रहा था, जैसे किसी के शासन या किसी के वंश में हुए परिवर्तन पर ध्यान केंद्रित हुए करते हुए युद्धों, लड़ाइयों, प्रशासनिक उपायों का ब्यौरा दिया जा रहा था। जैसे कि भारत के संदर्भ में अगर हम बात करें कि अगर इस प्रकार का इतिहास लिखा जाता तो लिखा जाता कि जैसे कि अकबर किसका पुत्र था, वो कब शासक बना, उसके कितने पुत्र थे, कौन-कौन सी लड़ाइयाँ लड़ी, इस प्रकार से केवल जो राजनीतिक घटनाक्रम है उस पर ही बल दिया जा रहा था।
सीले ने लिखा भी है कि इतिहास अतीत की राजनीति है और राजनीति वर्तमान का इतिहास है, अर्थात इतिहास के केंद्र में मुख्य रूप से राजनीति ही थी। दीर्घकालीन गतिशीलता आदि में इतिहासकारों की कोई दिलचस्पी नहीं थी। तो इस प्रकार का इतिहास उस टाइम पे लिखा जा रहा था। हालांकि एरिक हॉब्सबॉम ने अपनी बुक ऑन हिस्ट्री में इस बात की, इस तरह की इतिहास लेखन की आलोचना की है। वो लिखते हैं कि प्राचीन काल में कोई संस्कृति कैसे थी और वर्तमान तक उसका विकास कैसे हुआ, इतिहासकार को इसका अध्ययन करना चाहिए। यानी इतिहासकार का मुख्य काम राजनीतिक घटनाओं का अध्ययन नहीं, वरन जो चेंजेस हो रहे हैं, जो परिवर्तन हो रहे हैं हमारे इतिहास में, उनका अध्ययन करना है। तीसरी बात यह आती है कि ऐतिहासिक स्रोतों के रूप में अभिलेखागारों पर अत्यधिक निर्भरता। इस समय तक इतिहासकार जो अभिलेखागारों में उपस्थित जो दस्तावेज हैं उन पर बहुत अधिक निर्भर हो चुके थे। अगर दस्तावेज में कोई चीज़ लिखी हुई मिल जाती थी तो वे मान लेते थे कि वो बिल्कुल सही ही है, जबकि वे ये नहीं समझते थे कि दस्तावेज भी आत्मपरक हो सकते हैं, वो भी बायस्ड हो सकते हैं। तो इस प्रकार से वो काफ़ी ज़्यादा लेखागारी साक्ष्यों पर, दस्तावेजों पर जो है तो निर्भर हो चुके थे। इस प्रकार से हम देखते हैं कि इस समय जो इतिहास है सामान्यतः तत्कालिक और जो सामने हमें सीधे सीधे दिखाई दे रहा है, तो प्रकट रूप से दिखाई देने वाली घटनाओं तक ही उलझे हुए थे इतिहासकार, और इसी पृष्ठभूमि में annales school की स्थापना होती है। अब annales school की इतिहास लेखन में भूमिका, annales school के जो इतिहासकार थे उन्होंने क्या चेंजेस ला दिया। देखिए, उन्होंने आंशिक इतिहास के स्थान पर समग्र इतिहास की ओर बल दिया और उन्होंने कहा कि यही सच्चा इतिहास भी है। उन्होंने अपने दायरे को बढ़ाया। अब उनके दायरे में केवल राजा और रानी नहीं थे, उनके दायरे में मजदूर, स्त्री, बच्चे सभी धीरे धीरे आने लगे थे। उन्होंने एक व्यापक दायरा बढ़ाया और इन सभी चीज़ों को भी हम देखेंगे कि किस प्रकार से उन्होंने इतिहास का दायरा बढ़ाया। इसे भी मैंने कुछ पॉइंट्स में बांट दिया है, जैसे अंतर अनुशासनात्मक अध्ययन पर बल। annales school के इतिहासकारों ने अंतर अनुशासनात्मक अध्ययन पर बल दिया, इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच, यानी इतिहास में अब केवल राजनीति, मतलब केवल इतिहास ही नहीं रहेगा, उसमें राजनीति, पॉलिटिक्स है, इकोनॉमिक्स है, मनोविज्ञान साइकोलॉजी है, समाजशास्त्र है, मतलब सभी विषयों को उसमें यूज़ करना, दैट इज कॉल्ड अंतर अनुशासनात्मक अध्ययन, इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच को उन्होंने यूज़ किया। Marc bloc ने अपनी बुक हिस्टोरियंस क्राफ्ट में लिखा भी है। उन्होंने क्या लिखा है? उन्होंने लिखा है कि इसमें कोई शक नहीं है कि अगर कोई व्यक्ति अपनी खुद की विशेषज्ञता में डूबा हुआ बड़ी मेहनत के साथ अपने हिस्से के खेत की जुताई में लगा हो और इसके साथ ही अपने पड़ोसी को भी समझने का प्रयास करे तो यह अच्छा ही होगा। यानी अपने खेत की जुताई में लगा हो, यानी इतिहास का अध्ययन कर रहा हो और अपने पड़ोसी को भी समझने का प्रयास करे, यानी अन्य विषयों जैसे इकोनॉमिक्स है, समाजशास्त्र है, मनोविज्ञान है, इनको भी समझने का प्रयास करे तो यह बेहतर होगा, ऐसा Marc bloc अपनी बुक हिस्टोरियंस क्राफ्ट में कहते हैं। Marc bloc ने अपनी बुक द फ्यूडल सोसाइटी में सामंतवाद का अध्ययन करते हुए अन्य सभी पहलुओं पर ध्यान देने का काम किया है। इस प्रकार इस प्रकार से Marc bloc ने इसकी शुरुआत की। किसकी? अंतर अनुशासनात्मक अध्ययन की।
अगली बात आती है मानसिकताओं का इतिहास। मानसिकताओं का इतिहास क्या कहलाता है, पहले तो यह जान लीजिए। मानसिकताओं का इतिहास का मतलब होता है, इसे हम मनोवृत्तियों का इतिहास भी कह सकते हैं। इसका मतलब है कि पर्टिकुलर किसी टाइम में लोग क्या सोच रहे हैं। जैसे कि इसे मैं एक एग्जांपल से बताता हूँ। जैसे कि भारत में शाहिद आमीन ने मेमोरी चौरे मेम, मेमोरी चौरी चौरा नाम से उनकी एक बुक है शाहिद आमीन की, उसमें उन्होंने इस प्रकार का इतिहास लिखा है। वो बताते हैं कि जब 1920-21 में जब सहयोग आंदोलन चल रहा था, उस समय जब लोग असहयोग आंदोलन में पार्टिसिपेट करते थे और गांधी टोपी पहनते थे, तो लोग सोचते थे कि अगर लोग, अगर अंग्रेज गोली चलाएंगे तो उन्हें गोली नहीं लगेगी। तो, तो इस प्रकार से उस पर्टिकुलर टाइम में लोग क्या सोचते हैं। इसी प्रकार से एरिक हॉब्सबॉम ने भी अपनी बुक ऑन हिस्ट्री में बताया है कि किस प्रकार से किसान आंदोलन करते हैं अपने खेतों को लेकर के, और वे आंदोलन रात में क्यों नहीं करते, दिन में ही क्यों करते हैं, वो ऐसा क्यों सोचते हैं। इस प्रकार के अध्ययन की बात एरिक हॉब्सबॉम ने अपनी बुक ऑन हिस्ट्री में की है। तो मानसिकताओं के इतिहास से, मनोवृत्तियों के इतिहास से मतलब है किसी पर्टिकुलर टाइम में लोग क्या सोचते हैं, इसके बारे में अध्ययन करना। Lucien Febvre का लेख है सेंसी, सेंसिबिलिटी एंड हिस्ट्री, उसमें उन्होंने मानसिकताओं के इतिहास के बारे में अध्ययन करने पर जोर दिया है। जॉर्ज ड्यूवी ने rural economy and country life in the middle state में शादी ब्याह, परिवार और महिलाएं, गिरजाघर और मध्यकालीन कल्पनाओं, खासतौर पर मध्यकालीन समाज को संचालित करने वाले मूल्यों के अध्ययन पर विशेष बल दिया है। माइकल बीवेल एक इतिहासकार हैं, माइकल वी वेल। इन्होंने चर्च के दस्तावेजों में सुरक्षित रखे वसीयतों की छानबीन की ताकि मध्यकालीन और शुरुआती आधुनिक फ्रांस में मृत्यु के प्रति परिवर्तित होने वाली मनोवृत्तियों को जान सकें। तो इस प्रकार से annales school के इतिहासकारों ने लोग पर्टिकुलर टाइम में क्या सोच रहे थे उसके बारे में अध्ययन करने के लिए अलग-अलग तरीकों को अपनाया। जैसा कि आपको मैंने एक एग्जाम्पल और दिया है माइकल विवेल का, जो यहाँ पर लिखा हुआ नहीं उसकी बुक। माइकल विवेल ने जो है चर्च में दस्तावेजों का अध्ययन किया है ना। तो इस प्रकार से annales school के जो इतिहासकार थे वो मानसिकताओं का इतिहास मनोवृत्तियों के इतिहास पर बल दे रहे थे। अगली बात आती है समाज के हाशिए पर स्थित समूहों का इतिहास। देखिए समाज के हाशिए पर स्थित समूह क्या है? देखिए हाशिए पर स्थित समूह यानी जैसे भिखमंगों का इतिहास, पागलों का इतिहास, साधुओं का इतिहास, चोरों डकैतों का इतिहास, इन लोगों का इतिहास भी लोगों ने स्टार्ट कर दिया। जैसे कि मिशेल फूको ने पागलों का इतिहास लिखा है, ठीक है, उनकी बुक है डिसिप्लिन एंड पनिश और मैडनेस एंड सिविलाइजेशन। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि annales school के जो इतिहासकार हैं वो दस्तावेजी प्रमाणों से हटकर मानसिकताओं के इतिहास के अध्ययन पर बल दे रहे थे और इस प्रकार से उन्होंने इतिहास के फलक को विस्तृत करने का प्रयास किया है। तो इस प्रकार से annales school का जो itihas lekhan है उसकी अपनी एक महत्वपूर्ण भूमिका है। हमने देखा कि इसकी शुरुआत Marc bloc और Lucien Febvre ने की, इसकी शुरुआत किस पृष्ठभूमि में हुई और इन्होंने क्या-क्या योगदान दिया, किन बातों पर इन्होंने बल दिया। इसी के साथ इस लेक्चर को करते हैं हम एंड। आप देखते रहिए itihas lekhan के अगले सेगमेंट में हम मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद। Keep learning, keep keep thinking. Good bye.